यह नो जब आप किसी का प्रोफाइल फेस्बुक पे चेक करते हैं और फिक कहते हैं जार साई बंदा ही है और फिर उसे रियल लाइफ में मिलते हैं और कहते हैं आप बोरिंग ऐसा ही कुछ मेरे साथ हुआ जब मैंने देखी इस हफ़ते की रिलीज हुई नई फिल्म फिल्म एक सची कहानी है गौर हरी दास की जो अपनी दास्तान सुना रहे हैं कि कैसे 30 साथ उन्होंने स्ट्रगल किया ताकि उन्हें फ्रीडम फाइटर होने का तामर पत्र मिल सकेगा डिरेक्टर अनंत महादेवन की पूरी की पूरी फ्रेंड लिस्ट इस फिल्म में पाई जाएगी ऐसा संभव होगा क्या अगर किसी ने अच्छा काम किया तो वो सिर्फ कौन करना सेंश हर्मा है उनके लिए ना मुझे बहुती बुरा लग रहा था क्योंकि फिल्म में क्या हो रहा है किसी को कोई आइडिया ही था जाई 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 आप लग जाई अगर आप उनमी से हैं जिनको रात को नहीं नहीं आती तो आप इतने साल कैसे लड़ सकते हैं फिरम में ना तो कहानी एंगेजिंग है और ना ही क्यारेक्टर्स के लिए हम कुछ फील करते हैं तो अगर आप उनमी से हैं जिनको रात को नहीं नहीं आती तो आप गौरहरी दास्तान का सेवन अवर्श करें तो बच्चों हमने क्या सीखा ट्रेलर पे मत जाओ अब विनिया कर लड़ाओ मैं दे रही हूँ गौरहरी दास्तान को वान कुंट आउर फाइफ जब एंड में हम रियल वाले जो शीले और पुर्तीले गौरहरी को देखते हैं तो मैं पता चलता है कि विने पाटर्स ने कि से निया अंडर एक्टिंग करिये नई मैंने कोई कलत हरकत नहीं करी मैं मा हूँ मा अपने बच्चों को प्यार करती है तो वह शील हरकत होती है मेरे बच्चे मेरे भग मेरे को बहुत प्यार करते हैं वो सब्सक्राइब करते हैं I am pure and pious so are day